Hello friends, welcome to our YouTube channel being engineer. मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर AKASH GUPTA। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इसके पहले हमने वीडियोस देख लिए थे, हमने foundation एक्सकेवेशन कब तक करना है, किस तरह करना है, उसके सरिये किस तरह देने हैं और हमने किस तरह से इंजीनियर्स ने जो बताया है उसे फॉलो करना है, उसके बारे में मैंने आपको बताया। तो दोस्तों, अब हम नेक्स्ट स्टेप देखने वाले हैं। हमने एज़ पर प्लान जो आपको इंजीनियर ने दिया था, हमने लाइन डोरी लगा दी है, ठीक है। और अब हमें करना होता है कि आपने जो पिट्स एक्सकेवेट किए हैं, ठीक है, जो आपने खड्डे खोदे हैं फॉर your foundation, आपके foundation के लिए, तो आपने
बाजू जल्दी हो गयो।
वहाँ पर आपकी कॉलम लोकेशन मार्कआउट करनी होती है, ठीक है, कि आपके इंजीनियर ने जो आपको कॉलम्स बताए हुए हैं और उसे आपको वहाँ पर मार्कआउट करना होता है, ठीक है।
रिंग लागे
तो कोशिश कीजिए कि आप आपके इंजीनियर को आपके साइट पर ज़रूर बुलाइएगा, क्योंकि ये आपके घर का बहुत ही इम्पोर्टेंट, अ, अ, ये एक्शन होता है। यहाँ पर अगर आपने गलती कर दी तो हो सकता है कि आपके घर में काफ़ी कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है, ठीक है।
एकदा वरलिंग मध्ये आलो.
तो आपके कॉलम्स आपने सही पोजीशन पर ही मार्कआउट करने होते हैं। तो कोशिश कीजिए कि आप आपके इंजीनियर को बुला लीजिए साइट पर और, अ, उनकी गाइडेंस में ही आपके मिस्त्री को काम करने दीजिए, ठीक है।
गुन्ह्या मारला.
अगर आप, अ, सब आपके मिस्त्री के भरोसे छोड़ दोगे तो हो सकता है कि वो कुछ गलती कर दे और आपको वो समझ में ना आए, ठीक है। तो इस तरह से प्लम बॉब की यूज़ से आपने कॉलम का मार्कआउट करना होता है, ठीक है। आप देख सकते हो
हम्म, दोरी चालली इकडे.
गोलो बहुत प्यारा है वो.
प्लम बॉब को आपको स्टेबल करना होता है और प्लम बॉब से आपको जो आपने नीचे में पीसीसी दिया है, ठीक है, फॉर your marking, उस पर आपको प्लम बॉब से मार्कआउट करना होता है, ठीक है।
नाही बा करतेच तर म्हटलं जाऊ द्या ते दराजासाठी काय.
आणि तुम्ही किती गेल्यावर चार दिलतीस माणसानं लगेच चाललो म्हणे. अरे म्हणलं जातेत का काय?
कोण?
लगेच आणलं बसून घरी.
जो भी पॉइंट्स आपको मिलते हैं, ठीक है, तो विद द हेल्प ऑफ गुनिया ट्राई स्क्वायर, ठीक है, तो आपने उसे एक सीध में मार्कआउट कर लेना होता है।
है ना?
जो भी पॉइंट्स आपको प्लम बॉब से मिले हैं आपने उन्हें कनेक्ट करना है और आपके कॉलम का रेफरेंस पॉइंट आपको मिल जाएगा।
बस
काय करू राहिला तो?
इकडलं.
इकडला आहे ना बरोबर इकडला?
जब भी आप पीसीसी करो तो पहले रेती डाल दीजिए दोस्तों, जो अपने foundation के लिए एक्सकेवेशन किया है।
आपल्याला काय होणार तुम्हाला?
आपने पहले चार इंच तक रेती डाल देनी होती है कम से कम, उसके ऊपर आप पीसीसी ले
होणे ना असे
नाही ना?
कीजिए तो उससे आपको बेटर कंडीशन प्रोवाइड हो जाती है आपके foundation के लिए।
वय व्हा लागली तरी होणे रे हा मनोहर वय आता रिटायरमेंट घ्या ना टाइम आला दहा वर्षानं.
अब देख सकते हो दोस्तों, हमने रिंग साइज़ ले लिया है। एज़ पर प्लान हमने जो डिसाइड किया था कॉलम साइज़, तो हमने उस रिंग को उस कॉलम के साइज़ के अकॉर्डिंग बनाया है और उसे हम पीसीसी पर, उस पीसीसी बेड पर
ये है ना अपनी सीधी? हाँ वय आता नियम है.
बॉक्स हाती घेतला की सांगत नाही.
मार्कआउट कर लेते हैं, ठीक है।
नाही ते भेटतच नाही म्हणून हे.
गुरुजी तुमने कसा धोका खाली है?
नाही ते म्हणे आहे. हे म्हणे आहे म्हणलं चला.
कौन म्हणे आहे दोनशे? अभी म्हणा का तू दोनशे कसे बडे भरेंगे भरेंगे तू बोल.
हाती घेतल्यावर समजलं दोनशे नाही म्हणून याच्यात. एवढं दिसलं ना ते. पहिले इकडे दाखवलं ते.
तर पाच लाईन आहे ते. चला बरे. एका लाईन मध्ये किती आहे? एक दोन तीन चार पाच.
आप देख सकते हो दोस्तों, अब हमने कॉलम उस मार्कआउट पर खड़ा कर दिया है, ठीक है। जो रिंग्स के अकॉर्डिंग हमने जो मार्कआउट किया था उसी पोजीशन पर हमने कॉलम लगाया है और जो लाइन दूरी है, लाइन दूरी से आपका सरिया, ठीक है, इनके बीच में जो दूरी होती है यही आपका क्लियर कवर होता है, ओके। आपने कम से कम 40 एम एम का क्लियर कवर प्रोवाइड करना होता है। तो क्लियर कवर पर आप खास तौर ध्यान दीजिए दोस्तों, और आपका जो वर्टिकलिटी ऑफ द कॉलम है, आपके कॉलम सीधे होने चाहिए, ठीक है। तो आप बार-बार चेक करते रहिए, अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप आपके मिस्त्री को फिर से चेक करवा सकते हो। कम से कम दो से तीन बार अपने कॉलम की वर्टिकलिटी चेक कर लेनी है। देखिए दोस्तों, इस तरह से आप प्लम्बॉब की हेल्प से कॉलम वर्टिकल है या नहीं चेक करते हो। और आपने जो footing प्रोवाइड करनी है उसके लिए भी आपने प्रॉपर क्लियर कवर प्रोवाइड करनी होती है। मैंने इसके पहले वीडियो बनाई है कि आपने कवर ब्लॉक किस तरह इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो अगर आपने देखा नहीं है तो आप देख सकते हो वो भी। देखिए दोस्तों, इस तरह से आपने कॉलम को प्रॉपर क्लियर कवर प्रोवाइड कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताइएगा, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। Thank you.